नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का POST office coaching में। और आज हम मैथमेटिक्स की जो क्लास है वो ले रहे हैं। बस एक मिनट में खोल लूँ। हाँ, ये वाली क्लास है। और जैसे कि आपको पता है हम थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं अपने सिलेबस में से तीन चार क्लासेस, तो हम ये जो क्लासेस है इकट्ठी ले रहे हैं। आज 25 तारीख है और मैं 22 तारीख वाली ये वाली क्लास आज ले रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम क्लास को शुरू करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर रहा, आप देख सकते हैं। बस एक मिनट का समय दीजिए। हाँ ठीक है, सब कुछ ठीक है। चलिए इसको यहाँ पर सॉल्व करते हैं कि एक डीलर है, एक डीलर है जो कि किसी वस्तु पर, कोई भी वो आर्टिकल हो सकता है, उस पर 30% का डिस्काउंट देता है। डिस्काउंट देने के बाद भी उसको 40% का फ़ायदा होता है। डिस्काउंट देने के बाद भी उसको 40% का फ़ायदा होता है। तो उसको कितना परसेंट अपना जो प्राइस है वो बढ़ाना पड़ेगा और उसका मार्केट प्राइस कितना होगा, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। चलिए इसको करने की कोशिश करते हैं। आपको सवाल दिखाई दे रहा है, आई होप वो नीचे यहाँ से, हाँ यहाँ देख लेते हैं, हाँ पढ़ लो आप। अभी मैं इसको आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो हमें ये पता है प्रॉफिट कितना है, चालीस। इसको मैं परसेंटेज का वैसे ये सवाल है, लेकिन मैं आपको ये विदाउट एनी फॉर्मूला करवाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। मैं मानता हूँ उस आर्टिकल की जो कॉस्ट प्राइस है, उसकी जो कीमत है वो है हंड्रेड रुपी, ठीक है। उसने दुकानदार ने उस सामान को सौ रुपये का खरीदा है ना, और उसको प्रॉफिट अगर चालीस प्रतिशत चाहिए तो उसको वो कितने की बेचनी पड़ेगी, तो उसको बेचनी पड़ेगी, सेलिंग प्राइस जो होगा वो होगा एक सौ चालीस, है ना। कितना होगा सेलिंग प्राइस, एक सौ चालीस, तभी उसको चालीस प्रतिशत का प्रॉफिट होगा, ठीक है। अभी ये है कि मार्केट प्राइस उस पर लिखा कितना होगा, सवाल ये है, है ना। तो देखिए जब उसने ये चालीस प्रतिशत उसको फायदा हुआ तो हमें बताया है कि जो डिस्काउंट दिया गया है, डिस्काउंट दिया गया है तीस प्रतिशत, है ना। मतलब कि जब डिस्काउंट दिया तीस प्रतिशत तब ये 140 बन गया। डिस्काउंट देने के बाद वो 140 का बिका होगा तो उसको 40 रुपए का फायदा हुआ होगा, है ना। अभी अगर डिस्काउंट दिया है 30% का, मतलब कि ये जो 140 है ये कितना प्रतिशत है, ये 70% रह गया बाकी का, है ना। डिस्काउंट दे दिया 30% का, डिस्काउंट देकर 140 जो है सेलिंग प्राइस में वो बिका, है ना। इसका मतलब जो ये 140 है, जिस बाकी का 70% है मार्केट प्राइस का, है ना। तो जो 70% है मार्केट प्राइस का वो कितना दिया है, 140, है ना। एक प्रतिशत निकालना हो मार्केट प्राइस का कितना है, 140 बटा सत्तर, इसको काट दो कितना आ गया 2, है ना। अभी 100% निकालना है, दोनों साइड 100 100 से गुना कर दो तो कितना आ गया 200, है ना। इसका मतलब जो मार्केट प्राइस है उसकी कीमत है 200, है ना। अभी देखिए कॉस्ट प्राइस कितना था, 100 रुपये, मार्केट प्राइस कितना है 200 रुपये। कितना ज़्यादा है जी, कितना ज़्यादा है, जो 200 है 100 से कितना ज़्यादा है, ये 100% ज़्यादा है, है ना। 100 का 100% 100 ही होगा और जो 100 ज़्यादा है तो जो मार्केट प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस से 100% ज़्यादा है इस केस में, ठीक है, ठीक है। तो ये था पहला हमारा क्वेश्चन जिसमें जो हमारा आंसर आया है वो है 100%, ठीक है। अभी हम दूसरा देखते हैं, ठीक है, दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। इसको सॉल्व करने के दो मेथड है, दोनों मेथड से मैं आपको ये समझाऊंगा। पहला लिखा है कि जो कोई व्यक्ति है जिसका नाम ए है वो किसी काम को 18 दिन में ख़त्म करता है, ठीक है। दूसरा व्यक्ति बी है वो उसी काम को 15 दिन में ख़त्म करता है। पहला हमने सिर्फ इतना ही समझना है कि जो ए है वो 18 दिन में ख़त्म करता है, जो बी है वो 15 दिन में करता है, ठीक है। अभी क्या लिखा है कि जो बी है वो सिर्फ 10 दिन के लिए काम करता है, बाद में जॉब को छोड़कर चला जाता है। तो बाकी का जो काम रह गया है वो ए जो है कितने समय में ख़त्म करेगा, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। इसको दो मेथड से किया जा सकता है, दोनों मेथड डिस्कस करेंगे। पहला है फर्स्ट मेथड, ये है एफिशिएंसी वाला मेथड। इसको एफिशिएंसी वाला मेथड यूजली बोल देते हैं, जिसमें ये है कि ए इस काम को 18 दिन में ख़त्म कर सकता है, बी इस काम को 15 दिन में ख़त्म कर सकता है, ठीक है। तो टोटल वर्क कितना होता है? टोटल वर्क होता है दोनों का एलसीएम, 18 और 15 का एलसीएम आता है 90, ठीक है। दोनों का एलसीएम कितना आ गया? 90। इसी को टोटल वर्क माना जाता है, ठीक है। अभी अगर टोटल वर्क 90 है तो इनकी एफिशिएंसी क्या होगी? ए 18 गुना पाँच नब्बे, मतलब कि ए, ए की एफिशिएंसी होगी 5, ए की एफिशिएंसी कितनी होगी? 5, ठीक है। और पंद्रह छिक नब्बे और बी की एफिशिएंसी कितनी होगी? 6, बी की एफिशिएंसी कितनी होगी? 6, ठीक है। एफिशिएंसी निकाल ली, ए की एफिशिएंसी हो गई 5, बी की एफिशिएंसी हो गई 6, है ना। अभी हमने दूसरी लाइन में देखी कि बी 10 दिन के लिए काम करता है, बी कितने दिन के लिए काम करता है? 10 दिन के लिए। तो B work for 10 days, है ना, 10 दिन के लिए काम करता है। तो बी ने कितना काम निपटा दिया? बी की एफिशिएंसी कितनी है? 6। काम कितने दिन करता है? 10 दिन। तो टोटल 60 यूनिट जो काम है बी ने निपटा दिया, ठीक है। टोटल वर्क कितना था? टोटल वर्क था 90, है ना। बाकी का कितना रह गया? रिमेनिंग कितना रह गया? 90 माइनस 60 जो बी ने खत्म कर दिया है, तो बाकी का रह गया 30 यूनिट वो काम रह गया, है ना। अभी ए की एफिशिएंसी कितनी है? 5, है ना। तो ए कितने समय में करेगा? 30 यूनिट टोटल काम रह गया था, ए की एफिशिएंसी है 5, तो ए उसको 6 दिन में खत्म कर देगा। कितने दिन में खत्म कर देगा? 6 दिन में, ठीक है। ये तो है पहला मेथड इस सवाल को निकालने का, ठीक है। अभी मैं आपको दूसरा मेथड दिखाता हूँ। वो इस तरह से होता है कि ए किसी काम को ख़त्म करता है 18 दिन में, बी उसी काम को ख़त्म करता है 15 दिन में। लेकिन बी कितने दिन काम करता है? बी 10 दिन काम पहले करता है फिर उसको छोड़ देता है, ठीक है। तो बी अगर 10 दिन काम करता है तो बीस, बीस टेन डे वर्क कितना होगा? जो ये इक्वेशन है इसको 10 से गुना कर दो, 10 गुना एक बटा पंद्रह। अब इसको सॉल्व करो तो बी ने दो बटा तीन काम निपटा दिया, मतलब कि अगर 3 डिब्बे उठाने थे उसने उसमें से 2 डिब्बे उठा लिए, है ना। मतलब कि 3 यूनिट अगर काम था तो 2 यूनिट काम उसने कर लिया, तो बाकी का कितना रह गया? रिमेनिंग वर्क कितना रह गया?
वो रह गया एक बटा तीन, ठीक है। दो, तीन में से दो यूनिट काम बी ने कर दिए, एक बटा तीन रह गया। अब एक ही आ, कितने दिनों में ख़त्म करता है, एक बटा अट्ठारह में। तो रिमेनिंग वर्क को ए की कैपेसिटी के साथ अगर आप डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, अट्ठारह बटा तीन, तो वो भी आता है सिक्स डेज, वो भी कितना आता है, सिक्स डेज, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी भी मेथड से इस सवाल को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो जी आ गया सिक्स डेज, ठीक है। ये वर्क एंड टाइम का सवाल है, वर्क एंड टाइम का। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा एवरेज से, किसमें से है, एवरेज से। सवाल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि एक कार है, वो कार 35 किलोमीटर का सफ़र 45 मिनट में तय करती है, ओके, और 69 किलोमीटर का सफ़र 75 मिनट्स में तय करती है। तो उस कार की एवरेज स्पीड कितनी होगी, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। एवरेज स्पीड का एक फॉर्मूला होता है, वैसे तो एवरेज का फॉर्मूला सेम ही होता है, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ। Okay, average speed is equal to total distance upon total time, ठीक है। अभी टोटल डिस्टेंस कितना है, 35 किलोमीटर प्लस 69 किलोमीटर, और टोटल टाइम कितना है, 45 मिनट प्लस 75 मिनट। नौ पाँच चौदह, छः तीन नौ और एक दस, एक सौ चार किलोमीटर ऊपर, सात पाँच पाँच जीरो, सात चार ग्यारह को बारह, एक सौ बीस मिनट नीचे। अभी 120 मिनट को अगर आप घंटों में कन्वर्ट करें तो वो बनता है दो घंटे, ऊपर किलोमीटर नीचे आ जाता है दो घंटे, दो आवर्स, ठीक है। तो इसको अगर आप काट दो तो आ जाएगा 52, 52 किलोमीटर प्रति आवर, ये उसकी एवरेज स्पीड उस गाड़ी की आ जाएगी। हाँ ठीक है, 52, ठीक है, ओके। अभी हम फोर्थ सवाल को अगर देखें तो जो फोर्थ सवाल है वो सिंपल इंटरेस्ट से है, ठीक है, ये भी हमारे सिलेबस का ही एक पार्ट है, इसको समझते हैं।
यहाँ पर देखिए कि किसी सम पर, मतलब कि कोई रकम है जो किसी कस्टमर ने सिंपल इंटरेस्ट पर या किसी को दी है या किसी को किसी बैंक या Post office में जमा करवाई है, जिसकी जो ब्याज दर है वो है पाँच प्रतिशत एक साल के लिए, ठीक है। अगर उसकी रकम जितनी तीन साल में हुई है और जितनी चार साल में हुई है, मतलब कि तीन साल में भी उसकी कुछ रकम की वैल्यू रही होगी ब्याज लगकर, चार साल में भी रकम की कुछ वैल्यू रही होगी ब्याज लगकर, अगर उन दोनों को घटा दिया जाए तो बतालीस का डिफरेंस आता है, ठीक है। तो शुरू में जो उसने पैसे जमा करवाए हैं वो कितने हैं ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। इसको निकालने के भी दो मेथड हैं, दोनों ही हम डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट मेथड है वो इस तरह से है कि अगर आप सिंपल इंटरेस्ट की एक बात को समझ लो कि उदाहरण के लिए मैं उदाहरण से आपको पहले समझाता हूं कि अगर मैं बोलूं कि मेरे पास सौ रुपये थे, मैंने दस प्रतिशत पर वो एक साल में कितने बनेंगे, वो एक साल में बनेंगे एक सौ दस। दो साल में कितने बनेंगे, दो साल में बनेंगे एक सौ बीस। तीन साल में कितने बनेंगे, तीन साल में बनेंगे एक सौ तीस, ठीक है। आप समझो। तो अगर मैं कोई भी साथ वाले वर्ष ले लूं, साल ले लूं, जैसे अगर तीन को दो से माइनस करूंगा, एक सौ तीस में से एक सौ बीस माइनस करूंगा तो क्या रहेगा, दस, दस का डिफरेंस रहेगा। एक सौ बीस में से दस माइनस कर दूंगा तो भी दस का डिफरेंस रहेगा। तो ये जो डिफरेंस है दस जो है ये हमेशा सेम रहेगा, सिंपल इंटरेस्ट में ये हमेशा सेम रहेगा। और ये है क्या, वो सिंपल यही है, प्रिंसिपल का जो दस परसेंट है वही डिफरेंस है, प्रिंसिपल का जो दस परसेंट है वही डिफरेंस है। चलिए नहीं समझ आया तो भी छोड़ दो, एक और तरह से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ओके, उस व्यक्ति को आ, एक सिंपल, हाँ हाँ कैसे, हाँ ओके ठीक है। तो इस एग्जाम्पल्स को पहले मैं कंप्लीट कर देता हूँ, फिर आपको दूसरा मेथड समझाऊंगा, ठीक है। तो अगर फोर्थ साल में और थर्ड साल में अगर हम डिफरेंस करें जो कि बतालीस है, वो क्या है, वो पाँच परसेंट ऑफ सम ही है जो जमा करवाया हुआ है, ठीक है। जो टोटल सम है उसका जो पाँच परसेंट है वो बतालीस है, इससे हम ये समझे हैं, ठीक है। तो अगर पाँच परसेंट बयालीस है तो एक परसेंट कितना होगा, बयालीस बटा पाँच, है ना, और सौ प्रतिशत कितना होगा, बयालीस बटा पाँच गुना सौ, ये बीस आ जाएगा और आ जाएगा आठ सौ चालीस। क्या आ जाएगा, आठ सौ चालीस, ठीक है। अभी मैं आपको दूसरे मेथड से समझाता हूँ, आपको जो भी सही लगे आप उसको ही फॉलो करना, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है दोस्तों P into R into T divided by hundred, ठीक है। अभी इसमें हमें बताया गया है कि हमें P निकालना है, हमें P निकालना है, P हमें पता नहीं है। रेट ऑफ इंटरेस्ट है पाँच प्रतिशत, है ना। और चलिए ठीक है, यहाँ पर simple interest four, fourth year minus simple interest for three year, इसका जो डिफरेंस है वो कितना आएगा। प्रिंसिपल तो पता नहीं है हमें, रेट ऑफ इंटरेस्ट है पाँच, टाइम है फोर, इसकी जगह ये लिख दिया चार साल वाला, नीचे डिवाइड कर दिया हंड्रेड से। माइनस सिंपल पता नहीं है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच और टाइम यहाँ पर होगा तीन बटा सौ, ठीक है। अगर यहाँ पर जब तीन लिखा था तो तीन वाली, तीन साल वाली वैल्यूज पुट कर दी, यहाँ पर चार लिख देंगे तो चार साल वाली वैल्यूज पुट कर देंगे, ठीक है। अभी इसकी जो वैल्यू है, हमें सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है वो हमें दिया हुआ है बयालीस प्रतिशत, सॉरी बयालीस दिया हुआ है, ठीक है। और इसको हम सॉल्व अगर करें तो अभी सॉल्व करने को रहने देते हैं, ऐसे लिख देते हैं कि P कॉमन निकाल लेते हैं, बीस बटा सौ माइनस पंद्रह बटा सौ, ठीक है। पाँच को चार से गुना करेंगे बीस, पाँच को तीन से गुना करेंगे पंद्रह, बयालीस, P वैसे ही सौ नीचे, बीस से पंद्रह निकाले पाँच, यहाँ कट गया बीस, तो P की वैल्यू फिर से वही आ गई बयालीस इंटू बीस इज इक्वल टू आठ सौ चालीस, ठीक है। इसमें से आपको दोनों मेथड से भी कोई भी समझ लगा हो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा दोनों ही केस में जो आंसर आएगा वो 840 ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी सिंपल इंटरेस्ट से ही है, इसको आ, करके देखते हैं हम। चलिए, कि सोलह सौ रुपये की जो रकम है, सोलह सौ रुपये की रकम है, उस पर जो हमें ब्याज मिला है, सिंपल इंटरेस्ट मिला है, वो मिला है दो सौ बावन रुपये। कितने समय में? दो साल और तीन महीने में। हमें क्या निकालना है? हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है, ठीक है। इसको देखते हैं। तो हमने पहले फार्मूला देखा था पिछले सवाल में भी, simple interest is equal to principal into rate of interest into time divided by hundred, ठीक है। यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट हमें कितना दिया हुआ है? सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है दो सौ बावन। प्रिंसिपल कितना दिया है? प्रिंसिपल दिया है सोलह सौ। रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें निकालना है और टाइम दिया हुआ है दो साल तीन महीने। कितना? दो साल तीन महीने। इसको हम सीधा तो नहीं लिख सकते, इसको इस तरह से लिखेंगे दो साल प्लस तीन बटा बारह, क्योंकि महीनों को भी हमने सालों में लिखना है। इसका आ जाएगा एक बटा चार, है ना। इसको आगे सॉल्व करेंगे, दो प्लस वन बाई फोर, चार दूनी आठ, एक नौ, तो कितना आ जाएगा? समय कितना है? नाइन बाई फोर ईयर्स, ठीक है। समय की जगह नौ बटा चार हम पुट करेंगे। अभी सिंपल इंटरेस्ट में क्या पुट करेंगे? दो सौ बावन, तो दो सौ बावन is equal to P, P की वैल्यू है सोलह सौ, आर हमें निकालना है, टी की वैल्यू है नौ बटा चार, नौ बटा चार, है ना, और नीचे कितना आ जाएगा? सौ, नीचे कितना आ जाएगा? सौ, ठीक है। अभी दो जीरो जहां से कट जाएगी, चार सोलह से कट जाएगा तो चार आ जाएगा, है ना। आर की वैल्यू आ जाएगी दो सौ बावन इंटू नाइन इंटू फोर, है ना। अभी दो सौ बावन को अगर हम नौ से डिवाइड करते हैं, नौ दूनी अट्ठारह, सात बचते हैं, आठ नौ बहत्तर, तो दो और आठ आ जाएगा, और आठ को चार से डिवाइड करते हैं तो सात आ जाएगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आ गया वो आया है सात प्रतिशत, ठीक है। कितना आया है? सात प्रतिशत, ठीक है, ओके। तो सात प्रतिशत। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है एवरेज से, कहीं किस किस से है? एवरेज से, ठीक है। सवाल हम वहीं पर समझते हैं सैंपल शीट में ही, कि कोई क्रिकेट का इक्कीसवां मैच चल रहा है, ठीक है, इक्कीसवां मैच। जब इक्कीसवां मैच हुआ तो किसी क्रिकेटर का जो एवरेज स्कोर है वो तीन पॉइंट से बढ़ गया। इक्कीसवें मैच में जो एवरेज स्कोर है वो तीन नंबर से बढ़ गया, ठीक है।
If the present average is 40, अगर अभी की एवरेज 40 है तो पहले की एवरेज क्या होगी? तो हम इसको इस तरह से समझते हैं कि 20 की इनिंग्स तक, मतलब कि जब 20 मैच हुए थे तब उस क्रिकेटर की एवरेज कितनी थी, और जब 21 हुए हैं तब उस क्रिकेटर की एवरेज कितनी हो गई, है ना। हमने क्या देखा है कि अभी की जो एवरेज है वो है 40, मतलब कि इस केस में देखें तो एवरेज हमें दी हुई है 40, 40 एवरेज दी हुई है। और उसने क्या बोला है कि ये 3 से बड़ी है, इसका मतलब जब 20 मैच होंगे तो एवरेज कितनी रही होगी, 37। पहले 37 थी, जब 21वां मैच हुआ तो वो कितनी हो गई, 40 हो गई, है ना। पहले कितने मैच खेले जा चुके थे, 20, पर यहां पर कितने मैच खेले जा चुके हैं, 21, ठीक है। पहले कितने मैच खेले जा चुके थे, 20, अभी कितने मैच खेले जा चुके हैं, 21, है ना। तो 20 पारियों में उसने कितने स्कोर बनाए, उसने 20 पारियां खेली, हर एक पारी में 37 स्कोर बनाए, तो कितने स्कोर टोटल हो गए, सैंतीस गुना बीस, सत्ता दूनी चौदह, एक हासिल, तीन दूनी छः, एक सात, सात सौ चालीस, ठीक है। और इक्कीस में पारी में, 21 पारी के टोटल स्कोर कितने हुए, उसने, उसकी एवरेज थी 40 और 21 मैच उसने खेले, 21 को करेंगे 4 से गुना, बीस चौका अस्सी, इतना हो गया 840, है ना। तो 21 मैचों में टोटल उसने स्कोर बनाए 840, 20 मैचों में उसने टोटल स्कोर बनाए 740। इसका मतलब इक्कीस, 21वीं जो पारी थी, है ना, 21वां जो मैच था उसमें उसने सिर्फ 100 रन बनाया, क्योंकि 20 मैचों तक तो 740 रन थे, 21वें मैच में उसके 840 हो गए। इसका मतलब जो 21वां मैच था उसमें 100 रन बनाए थे, जिसके उसकी जो टोटल रन है वो 840 740 से बढ़कर हो सके, ठीक है। तो यही हमसे पूछा गया है कि how many run he score in the inning, तो उसने 21वें पारी में कितने रन स्कोर किए, ठीक है। यहां पर कहां पर है 100, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वर्क एंड टाइम से क्वेश्चन है, वर्क एंड टाइम से, ठीक है, इसको भी देखते हैं। तो इसमें क्या है कि 4 आदमी और 6 औरतें मिलकर किसी काम को 8 दिन में ख़त्म करते हैं, ठीक है। उसी काम को 3 आदमी और 7 औरतें मिलकर 10 दिन में ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो उसी काम को अकेली 10 औरतें कितने समय में ख़त्म करेगी, ठीक है। इसमें हमें देखिए, इसमें इस, इस तरह के सवाल में हमें एक बात पता होनी चाहिए कि आदमी और औरत के काम करने की जो कैपेबिलिटी है वो अलग-अलग है, क्योंकि अगर अलग-अलग वो नहीं है तो आदमी और औरत को अलग-अलग उन्होंने देना ही नहीं था। मैं समझाता हूँ आपको कैसे कि चार आदमी और छह औरतें अगर लगातार आठ दिन काम करे तो उतना ही काम करती है जितनी तीन आदमी और सात औरतें मिलकर दस दिन में करती है। ये हमें पहली लाइन में दिया हुआ है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे, करते हैं अट्ठू चौका बत्तीस एम, छः अठ छः अड़तालीस डब्ल्यू, तीस एम और सेवेंटी डब्ल्यू। तीस इधर ले जाएंगे, बत्तीस एम माइनस तीस एम, सत्तर W minus forty eight W, two M is equal to बीस बाईस women. Man upon women is equal to बाईस अपॉन दो और ग्यारह बटा एक, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि मैन अपॉन वुमेन की जो रेशियो आई है वो आई है ग्यारह बटा एक। इसका मतलब ये है कि अगर कोई आदमी दस बाल्टी पानी की उठाता है तो उसके कंपैरिजन में जो औरत है एक बाल्टी पानी की उठाती है, ठीक है। ये दोनों का काम करने की एफिशिएंसी का डिफरेंस है, ठीक है। अभी हमें निकालना है टोटल वर्क कितना है। अभी क्या निकालना है, ये हमने क्या निकाली एफिशिएंसी, अभी हमें निकालना है टोटल वर्क, ठीक है। अभी ये जो वाली इक्वेशन है किसी में अभी पुट कर लो, मैं इसमें पुट करने जा रहा हूँ। इसमें m और w की जो वैल्यू हमने निकाली है, m की वैल्यू कितनी निकाली है ग्यारह और w की वैल्यू एक, ये इसमें पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा फोर एम, फोर इंटू ग्यारह plus six into one into eight, ठीक है। ग्यारह चौक चवालीस प्लस सिक्स इंटू एट, पचास इंटू एट, तो कितना आ गया चार सौ। मतलब कि चार सौ यूनिट जो है ये हमारा टोटल वर्क है। टोटल वर्क कितना है चार सौ यूनिट। अभी हमसे पूछा क्या गया है कि दस औरतें इस टोटल काम को कितने दिन में खत्म करेंगी। टोटल काम कितना है चार सौ, औरतें कितनी है दस, एक औरत की एफिशिएंसी कितनी है एक, तो चार सौ बटा दस तो वो 40 दिन में इस काम को ख़त्म कर पाएगी। कितने दिनों में? 40 दिनों में। देखते हैं, हाँ जी, 40 दिनों में, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है टाइम एंड डिस्टेंस से, जिसका है कि अगर कोई साइकिलिस्ट, अच्छा उसकी जो स्पीड है वो है पाँच मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, तो वो दो घंटे और बीस मिनट में कितनी दूरी तय करेगा, ठीक है। ये सवाल है, तो यहाँ पर इसको अच्छी तरह से समझते हैं कि कोई साइकिलिस्ट है, उसकी स्पीड कितनी दी हुई है, स्पीड हमें दी हुई है पाँच मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, पाँच मीटर प्रति सेकंड। अगर आपने मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति आर में कन्वर्ट करना है तो मैंने आपको बताया था कि अभी फिर से बता देता हूं, अगर किलोमीटर प्रति आर है और उसको आपने मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करना है तो आपको पाँच बटा अठारह से गुणा करना पड़ेगा, ठीक है। किससे गुणा करना पड़ेगा? पाँच बटा अठारह से। लेकिन अगर आपने मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति आर में कन्वर्ट करना है तो किससे गुणा करना पड़ेगा? अठारह बटा पाँच से, उससे उसके उल्ट से कर, गुणा करना पड़ेगा। तो पाँच मीटर प्रति सेकंड को अगर मैं अठारह बटा पाँच से डिवाइड कर दूं तो ये किलोमीटर प्रति सेकंड प्रति आर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अभी इसकी स्पीड कितनी आ गई? इसकी स्पीड आ गई अठारह किलोमीटर प्रति आर, है ना। और ये कितने घंटे चला? दो घंटे और बीस मिनट, ठीक है। समा कितना है? दो घंटे और बीस मिनट। इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, इसको लिखेंगे दो प्लस बीस बटा साठ, दो प्लस इसको काट देंगे एक बटा तीन आ जाएगा, एक बटा तीन, तीन दूनी छः एक सात, सात बटा तीन, कितना समय आ गया? सात बटा तीन, है ना। जी आ गई स्पीड और समय आ गया साठ बटा तीन घंटे। अभी फॉर्मूला क्या होता है? स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो टोटल डिस्टेंस कितनी कवर होगी, इसका क्या होगा? Speed into time. स्पीड थी 18, समा था सात बटा तीन, ठीक है। तो इसको जहां से गुना करेंगे छः सत्तुशिक बतालीस, तो 42 किलोमीटर का जो सफ़र है उस साइकिलिस्ट ने, उस भैया ने तय किया होगा, ठीक है, ठीक है, बतालीस से आया है option number B. Okay, next है परसेंटेज से क्वेश्चन है, यहाँ पर ही इसको भी समझते हैं।
अच्छा दो, अच्छा यही क्वेश्चन रिपीट हो गया ना, चलो कोई बात नहीं, इसको यहाँ पर ही समझ लेते हैं कि अगर ए की सैलरी बी की सैलरी से 25% ज़्यादा है तो बी की सैलरी ए की सैलरी से कितनी कम है, ठीक है, ये हमसे पूछा गया है। तो यहाँ पर मान लेते हैं ए, यहाँ पर मान लेते हैं बी। तो ए की सैलरी अगर बी से ज़्यादा है तो ए की सैलरी मान लीजिए 125 है और बी की सैलरी 100 है, ठीक है। इस तरह से जो पहली लाइन है वो मैच करती है हमारी कि ए की सैलरी बी की सैलरी से 25% ज़्यादा है, है ना। तो बी की सैलरी ए की सैलरी से कितना कम है ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पर जो हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर ही कव, इसको कवर करने की कोशिश करते हैं। तो जो डिफरेंस है सैलरी का वो है 25 का। डिफरेंस कितना है 25 का। अगर उसको हम देखें वो कितनी कम है एज कंपैरिजन टू ए, वो कितना कम है, तो हमें 25 ऊपर रखना पड़ेगा, 125 नीचे रखना पड़ेगा, गुना 100 करना पड़ेगा। जहाँ जे 5 आ जाएगा, जहाँ जे 20 आ जाएगा, ठीक है। तो 20 आंसर। अगर कहीं क्वेश्चन में लिखा है कि उसको एज कंपैरिजन टू बी करेंगे ही क्यों, क्योंकि बी की सैलरी ए से कितनी कम है उसका कंपैरिजन ए से ही होगा, इसीलिए ए की सैलरी को नीचे रखा गया है, जो कि बी की सैलरी ए की सैलरी से 20% कम है, ठीक है। अभी जो लास्ट क्वेश्चन है ये है बॉडमास का। आप बॉडमास के प्रिंसिपल को समझते होंगे कि सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होती है, ठीक है, ये वाली जो ब्रैकेट होती है अंदर से शुरू होती है, ये वाली, ये वाली, ये वाली ब्रैकेट को सॉल्व करना है, फिर ऑफ को सॉल्व करना है, ऑफ है ये वाला, फिर डिवीजन को सॉल्व करना है, फिर मल्टीप्लिकेशन को, फिर एडिशन को, फिर सबट्रैक्शन को। ऐसे लाइन में चीज़ें सॉल्व करते रहेंगे तो बॉडमास के जो सवाल है उसका आंसर आता है, ठीक है। जैसे इसमें देखिए, हम पहले इसको यहाँ से, यहाँ एक ब्रैकेट आनी थी, मैं वैसे डाल देता हूँ, यहाँ तक सॉल्व करेंगे। सबसे पहले डिवीज़न को सॉल्व करेंगे, 8 को 4 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 2। डिवीज़न के बाद मल्टीप्लिकेशन, 2 को 2 से गुना करेंगे तो आंसर आएगा 4, है ना। उसके बाद एडिशन, 4 में ये वाला 3 जोड़ेंगे, 4 और 3 आ जाएगा 7। उसके बाद सब्ट्रैक्शन, ये 7 से ये वाला 1 निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा 6, ठीक है। मतलब कि इस ब्रैकेट का आंसर जहां तक कितना आ गया, 6, ओके।
उसके बाद यहाँ देखते हैं कि चौदह ऑफ टू, ठीक है, क्योंकि ये ब्रैकेट सॉल्व होगी, अब इधर वाला सॉल्व करेंगे। ऑफ का मतलब हमेशा गुना ही होता है, ठीक है। चौदह को दो से गुना करेंगे, कितना आंसर आ गया, अट्ठाईस। अभी इसको मैं फिर से लिखता हूँ, सोलह माइनस पाँच माइनस दो इंटू इसकी जगह क्या लिखेंगे, अट्ठाईस, फिर माइनस इसकी जगह क्या लिखेंगे, छः। ओके, अट्ठाईस से छः निकालेंगे तो आंसर आएगा बाईस, ठीक है। सोलह माइनस पाँच माइनस दो, आंसर आ गया बाईस, ठीक है। बाईस को दो से गुना करेंगे, आंसर आएगा चवालीस, पाँच माइनस चवालीस। अभी फोर्टी फोर से फाइव आप माइनस करेंगे तो आंसर आएगा माइनस थर्टी नाइन। अभी जो दोनों जुड़ जाएंगे तो आंसर आ जाएगा फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो अभी देखते हैं, हाँ हमारा आंसर है फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो ये था हमारा मैथमेटिक्स की क्लास नंबर तीन। और जो हमारी क्लासेस हैं आप उसमें देखेंगे कि सिर्फ आपको रिलेटिव कंटेंट ही मिलेगा जैसा एग्जाम्स में आता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम उससे टफ लेवल का आपको बहुत ज़्यादा करवा रहे हैं या उससे बहुत ही ज़्यादा आसान लेवल का करवा रहे हैं, ऐसा नहीं। हमने उस उसी जो लेवल है जो हमारे एग्ज़ाम का है उसी के हिसाब से इसको मैनेज किया है। अगर आप भी इस प्रैक्टिस बैच के पीडीएफ्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा जो जो प्रैक्टिस बैच है इसको बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस दो सौ निन्यानवे रहेगा। एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन अगर आप शुरू से Postman या MTS के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस फुल फ्लेज बैच को बाय करना, इस प्रैक्टिस बैच को बाय मत करना, ठीक है। ये फुल फ्लेज बैच है, ये MTS के लिए है, ये Postman के लिए है, ठीक है। इसमें आपको सब कुछ ही मिल जाएगा, सभी notes, live classes, record classes, mock मिल जाएंगे, सेक्शनल मॉक, मिसलिनियस लेक्चर, मतलब कि ए टू जेड प्रिपरेशन आपकी इसमें हो जाएगी, ठीक है। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।